नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak और आपके साथ मैं हूं सुषमा। तो क्या मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव के लिए चाचा का आशीर्वाद मिल गया है अखिलेश यादव को, डिंपल यादव को? ये बात क्यों कही जा रही है? ये इसलिए कही जा रही है कि अखिलेश यादव आज अपनी पत्नी डिंपल के साथ शिवपाल यादव के घर पहुंचते हैं उनसे मुलाकात करने के लिए, और जिस दौरान ये मुलाकात चल रही होती एक बंद कमरे में, वहां पर सिर्फ चार लोग होते हैं और उस तस्वीर को शेयर खुद अखिलेश यादव ने किया है अपने ट्विटर हैंडल से। तो इस तस्वीर को देखिए, यहां पर शिवपाल यादव, उनके बेटे aditya yadav और उनके साथ में अखिलेश और डिंपल यादव दिखाई देते हैं। तो तमाम चर्चाएं पहले से ही थी, ये कहा जा रहा था कि मुलाकात होगी, ये बैठक होगी, लेकिन कब होगी, कहां होगी, ये स्पष्ट नहीं था। सवा ग्यारह बजे के करीब ये मुलाकात शुरू होती है, अखिलेश यादव पहुंचते हैं, उसके बाद डिंपल यादव यहां पर पहुंचती हैं और ये मुलाकात खत्म होती है। उसके फौरन बाद ये ट्वीट सामने आ जाता है जिसके जरिए ये ऐलान कर दिया जाता है अखिलेश यादव की तरफ से कि पूरे परिवार का आशीर्वाद मिल गया है। क्या कहते हैं अखिलेश, देखिए। तो अखिलेश कहते हैं इस तस्वीर को शेयर करते हुए कि नेताजी और घर के बड़ों के साथ साथ मैनपुरी की जनता का भी आशीर्वाद साथ है। दरअसल जब नॉमिनेशन के लिए डिंपल पहुंची थी तब से ही चर्चा शिवपाल यादव की ज्यादा हो गई थी, क्योंकि उस दौरान रामगोपाल यादव ने एक स्टेटमेंट दिया था। शिवपाल यादव की नाराजगी को लेकर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि डिंपल की उम्मीदवारी शिवपाल यादव को रजामंद करके, उनसे बात करके ही ली गई है। सवाल ये पूछा गया कि नॉमिनेशन में वो क्यों नहीं आए, क्योंकि पूरा यादव परिवार यहां पर दिखाई दिया था, एकजुटता का संदेश देने की कोशिश की गई थी। तो इस पे भी जवाब दिया जाता है कि वो आए चाहे नहीं आए, उनका समर्थन है और उनके बेटे aditya yadav डिंपल के साथ आ रहे होंगे। लेकिन aditya yadav भी जब नहीं पहुंचते हैं तो चर्चाएं और तेज हो जाती हैं कि क्या शिवपाल यादव नाराज हैं, क्या वो परिवार के साथ नहीं रहेंगे, क्या वो डिंपल यादव को, अपनी बहू को समर्थन नहीं देंगे। और यहां पर तब चर्चा और तेज हो जाती है जब रघुराज शाक्य को बीजेपी अपना उम्मीदवार बना देती है, जो कि प्रसपा से ही निकलकर अभी कुछ वक्त पहले बीजेपी में शामिल हुए थे और उनको शिवपाल यादव का करीबी माना जाता है। तब तो मानो कि पूरी की पूरी सियासत यहां पर चुनावी केंद्र वो शिवपाल यादव पर टिक जाता है आकर। अब इन सब के बीच में कल शिवपाल यादव प्रसपा की एक अहम बैठक बुलाते हैं। बैठक के बाद जब कार्यकर्ता बाहर आते हैं तो वो बहुत सारी बातें बताते हैं और इस बात के संदेश देते हैं, संकेत देते हैं कि चाचा शिवपाल आशीर्वाद बहू को ही देंगे। ये कहा जाता है कार्यकर्ताओं की तरफ से कि डिंपल यादव ने चाचा शिवपाल से फोन पर बात की है और उन्हीं की तरफ से ये जानकारी दी जाती है कि अखिलेश यादव और शिवपाल यादव की मुलाकात होगी। आज मुलाकात हुई बंद कमरे में, जहां पांचवा कोई शख्स नहीं था। लेकिन जब ये मुलाकात हुई तो उसके साथ सवाल ये भी उठे कि जो कयास लगाए जा रहे थे, माना जा रहा था कि हो सकता है कि दोनों मिलकर के एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, कोई जानकारी दें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। डिंपल यादव के साथ एक गाड़ी में अखिलेश यादव निकल जाते हैं और उसके बाद शिवपाल यादव पहुंच जाते हैं प्रसपा कार्यकर्ताओं की बैठक के लिए। तो शिवपाल यादव की तरफ से अभी कुछ स्टेटमेंट नहीं आया, इंतजार किया जा रहा। अखिलेश ने तमाम चीजें बता दी हैं और ये क्लियर कर दिया है कि आशीर्वाद मिल गया है। आप लोग क्या कहते हैं इस पर अपनी राय जरूर रखिए। UP Tak देखते जाइए और तफसील से खबरों को पढ़ना पसंद करते हैं तो UP Tak डॉट इन पर पढ़िए।